तो दीवाली क्लीनिंग शुरू हो चुकी है और मैं भी आज कर आल्टरनेट डेज पे किसी ना किसी एरिया की डिप लिनिंग करती रहती हूँ ताकि दीवाली के बिल्कुल एक हफ्ता पहले मेरी सारे घर की क्लीनिंग और डेकोरेशन कमप्लीट हो जाए Kitchen की cleaning में सबसे last में करती हूँ और Kitchen की deep cleaning की पूरी वीडियो already मेरे चैनल पे है उसका link में description box में दे दूँगी I hope आपकी cleaning list भी ready होगी एक या दो दिन का gap डालते हुए किसी ना किसी area को clean करते जाएं इससे आपको पता भी नहीं चलेगा कि पूरा घर कब साफ हो गया और आज मैं आपके साथ share करूंगी bathroom की deep cleaning दो bathroom अपने घर के already में clean कर चुकी हूँ और उसी वे में आज ही वाला bathroom भी clean करूंगी आप देख सकते हैं कि इस bathroom को deep cleaning की कितनी ज़रूरत है जो बीच की lines होती है tile के बीच की lines इन में काफी ज़दा dust जम जाती है तो इनको clean करना ज़दा tough होता है hard water stains आपको हर जगा नज़र आएंगे taps पे, basin में और tiles पे बिना ज़दा मेहनत के भी आप इनको easily clean कर सकते हैं लेकिन चलिए पहले सामार निकाल लेते हैं इस washroom में बस दो glass shelves हैं कोई cabinet नहीं है तो जो भी extra supply होती है उसे मैं अपनी closet में ही रखती हूँ किसी भी काम को करने से पहले अगर तयारी ठीक हो तो काम जल्दी हो जाता है तो ये एक तरह से आपकी preparation है पूरे washroom को खाली करके आप उसे cleaning के लिए ready कर रहे है garbage bag से मैं mirror को cover कर रही हूँ क्योंकि मुझे tiles पे पानी फैंकना है और पानी जब direct आपके mirror पे गिरता है तो उस पे stains बहुत जल्दी पढ़ते हैं तो किसी तरह का कोई chemical या पानी मैं direct कभी mirror के उपर नहीं फैंकती हूँ और same easy way से cover कर रही हूँ मैं electrical switches को इनके अंदर भी पानी नहीं जाना चाहिए तो short circuit हो सकता है आपको current लग सकता है तो पहले garbage bag के साथ और tapes लगाके आप इसको अच्छे से cover कर दे cleaning स्टार्ट कर रही हूँ मैं dusting से start करेंगे top to bottom जहां पे spider nets है या पे wall पे कोई dust लगी हुई है उसको पहले हम dry duster से अच्छे से clean कर लेंगे और भी दुनिया भर के काम होते हैं हम ladies को तो इतनी बारीकी से cleaning हम बहुत rarely कर पाते हैं लेकिन जब भी आपको मौका मिले तो ज़रूर इसको अच्छे से clean करें dry dusting तो मेरी done हो चुकी है लेकिन मुझे geezer को एक बार wet cloth से भी clean करना है geezer काफी height पे है तो पूरा हाथ उपर तक पहुंचता नहीं है तो wet cloth से clean करने पर dust इसके साथ चिपक जाएगी शार के उपर के पार्ट को तो मैंने wet cloth से clean कर लिया है लेकिन उसके holes को मैं clean करूंगी baking soda और vinegar के mixture से तो इन दोनों को मिला के मैंने एक paste ready कर लिया है किसी भी waste उस brush की help से इस पे apply कर दें toilet seat को तो हम clean करते ही रहते हैं लेकिन इसके water drink की cleaning नहीं हो पाती है तो आज हम इसको भी clean करेंगे तो vinegar की पूरी एक bottle मैंने इसके अंदर डाल दी है और साथ ही मैं इसमें डाल रही हूं कुछ baking soda तक रीबन आदे गंटे के लिए आप इसको ऐसे ही छोड़ दें तो तूट गया है तो मैं इसको निकाल रही हूं इस पर मैं wiper को hang करती हूं ताकि wiper dry रहे और जितना वो dry रहेगा उतना ही वो गंदा कम होगा और dusting भी अभी चालू है मुझे window भी clean करनी है पहले dry duster से इसको clean कर रही हूं और उसके बाद wet cloth से clean करूंगी चली अब start करते हैं main cleaning जो की है wall tiles को clean करना सबसे पहले मैं पानी फैंक रही हूं एक side की wall tiles क्योंकि कोई भी tile cleaner लगाने से पहले wall का अच्छे से गिला होना बहुत ज़रूरी है तो अब मैं लगा रही हूं ये cleaner ये cleaner मैं लोकल market से ही purchase किया था और इसकी एक video भी है मेरे channel पे how to clean bathroom tiles and taps लेकिन काफी comment आये थे इसके regarding की ये cleaner हमें market में easily available नहीं है तो मैं आपको description box में link दोंगी जो cleaner इसी के बिल्कुल similar काम करता है इसका use करते हुए बहुत ही easily आपकी tiles clean हो जाती है लेकिन इसका use regular basis पे ना करें क्योंकि ये एक तरह का chemical ही है तो आप 6 months के बाद इसका use कर सकते हैं वैसे भी आपको जुरूरत नहीं पड़ेगी एक बार इसकी cleaning की हुई आपकी tiles चमकती रहेंगी cleaner को apply करने के बाद आपने 30 second to 1 minute सिरफ छोड़ना है और उसके बाद tile scrubber से इसको अच्छे से scrub करना है बहुत ही easily आप देखेंगे कि इसकी सारी गंदगी नीचे उतरती जाएगी एक wall की rubbing मेरी complete हो गए है और साथी फैंकरी हो में पानी और आप कपड़े के साथ इसको साथ की साथ dry करते जाएं cleaner लगाते वक्त आप इस चीस का ध्यान लखें cleaner आपकी सरफ tiles पर ही लगना चाहिए taps पर नहीं गिरना चाहिए क्योंकि taps आपकी इससे खराब हो सकती है तो ये थी मेरी last wall तो आप देख सकते हैं जैसे ऐसे मैं पानी फैंक रही हूँ तो कितनी ज़्यादा गंदगी नीचे आ रही है wash basin को clean करने के लिए मैं red harpic का use कर रही हूँ ये कोई sponsored वीडियो नहीं है लेकिन कभी-कभी मैं इसका use कर लेती हूँ लेकिन daily के लिए मैं normal detergent का ही use करती हूँ deep cleaning का मत्तब ये होता है कि आप उन areas को भी clean करें generally जिनको आप clean नहीं कर पाते हैं बात्रूम ये कैसी जगा है जहां पे हम अपनी body की सफाई करते हैं और जिस जगा पे हम खुद की सफाई करते हैं उस जगा का साफ होना भी जरूरी है शार पे पेस्ट अप्लाई के लिए काफी टाइम हो गया है तो इसको भी wet clothes से मैं clean कर रही हूँ toilet seat basin और wall tiles को मैं clean कर चुकी हूँ तो जो गंदगी इन सब चीज़ों को clean करने के बाद floor पे आई है पानी डालके मैं उसको एक बार wipe कर रही हूँ इसके बाद मैं वही cleaner floor पे भी apply करूँगी इसको apply करने के बाद भी आप same time के लिए यानि कि 30 seconds to 1 minute के लिए ही इसको छोड़े और उसके बाद rub करना शुरू करें baking soda और vinegar घर की काफी चीज़ों को clean करने के काम आता है लेकिन bathroom को clean करना इतना easy नहीं है hard water stains होते हैं जिनको baking soda और vinegar easily clean नहीं कर पाता है और आप देख सकते हैं कि बिना ज़्यादा effort लगाए बहुत ही easily ये dirt को निकाल रहा है झाल ज़्यादा ये हुआँ है अगर आपकी बैक में प्रॉब्लम है और आप जुक्के और बैट की काम नहीं कर सकते हैं तो इसली मार्किट में ऐसे ब्रशिस मिल जाते हैं जिससे आपको जुकने की जरूरत नहीं पड़ेगी तो बस फ्लोर टायल्स भी मेरी अपक्लीन हो चुकी है तो पानी के साथ मैं बातरूम को अच्छे से वाश कर दूँगी फास्ट क्लीनिंग के लिए मैं बकेट और मक को भी रेड हार्पिक से ही क्लीन कर रही हूँ किसी भी एरिया की डीप क्लीनिंग स्टार्ट करना ही थोड़ा मुश्किल लगता है लेकिन जब आप एक बार लग जाते हैं तो उसे पूरा किये बिना आप चैन्से नहीं बैड सकते तो चलिए अब कर लेते हैं क्लीनिंग टैप्स की तो मेरे पास जो क्लीनर है उसका नाम है टैपी तो हो सकता है कि आपकी एरिया में ये आपको एजीली ना मिले तो इसी लिए मैंने डिस्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है जो क्लीनर इसी के सिमिलर काम करता है इनका use taps को बिलकुल नहीं जैसाब ना देता है क्योंकि hard water stains detergent से clean नहीं हो पाते हैं लेकिन इसका use भी मैं daily basis पे नहीं करती हूँ So now you can see shining taps Washing का काम हमारा सारा done हो गया है तो अब कोई डर नहीं अब उतार लेते हैं covering electrical board और mirror से Mirror को clean करने के लिए मैं Colin का use कर रही हूँ आप चाहें तो toothpaste से भी इसकी cleaning कर सकते हैं या फिर आप tea water चाय पत्ती का पानी जो होता है उसका spray करने से भी mirror बहुत अच्छे से चमंक जाता है तो लीजी cleaning part मेरा done हो गया है अब रख लेते हैं one by one हर चीज वापिस उसकी जगा पे कुछ cotton buds मैं अपने washroom में रखती हूँ क्योंकि nail paint को remove करने का जो काम है मैं अपने washroom में ही करती हूँ उपर की shelf पे room spray, husband का shaving foam, shampoo, nail paint remover और गुलाब जल और नीचे की shelf पे एक छोटी सी basket रखी है जिसमें हमने अपने डियोज रखे हैं मेरा scrubber और face massage cream भी मैं इसी में रख रही हूँ छोटा छोटा सा मान basket में इसलिए रख दिया है ताकि इसको उठा की cleaning करना इजी रहता है तो चलिए अब सब सेट हो गया है अब देख लेते हैं washroom cleaning के बाद कैसा दिख रहा है पूरे घर की दिवाली cleaning का काम बहुत ज़ादा होता है और उसके साथ अगर आपको वीडियोज भी शेयर करनी हो तो time period और बढ़ जाता है बट कोई बात नहीं मैं पूरी कोशिश करूँगी जितनी भी वीडियोज में दिवाली cleaning की आपके लिए ला पाऊं लेकिन मुझे motivate करने के लिए आपके comments का आना बहुत ज़रूरी है और साथी एक like बनता है अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो मिलती हूँ आपसे नहीं वीडियो में नहीं topic के साथ till then bye, take care and stay healthy